अस्सलमारे के नाजरीन , आज हम मतन टिका बना रहे हरे, महने पास यह मतन टिका है 1कप दही है, 1 चमच कसूरी मेती है 1 द्हें स्थिल्स मेती है 1.5 टी स्पून नमक Doll अगर आपके पास इसका थिक्का मसाला नहीं मिलता है तो यह रेसिपपीज ऐसा ही है कि आप अपनी घर का जो जो जितना भी मसाल है उन्सी भी आप यह बना सकती हैं इसका तर्की भी यह है कि ये तक्रेबन एक गंटे से ज्यादा रखोगे मेरी नशन करके अगर एक गंटे से ज्यादा नहीं रखोगे ता मैं आप अभी से बताते हैं कि ये मतन तिका Your Pret際 somethin लाँ सखत रहेंगे यह दो तरह के बन सकते हैं, इसको कोईले कुपर भी बना सकते हैं, इसको गर में पतिली में बना सकते हैं, आज मैं आप लोगों को यह पतिली में बनाना सिखाऊंगी, और अभी इसको हम यह मेरिनेशन करके रखेंगी तकरीबन एक यून तशे ज्यादा, पर इसका बहुत मसाले डालें तो यह तोड़ा साफास होंगे जो इसको सुस्थोर अगया रिखो पिर भाद में इसको मैने करको चुछा आए यह एक गंदे चे थोड़ा सा जियादार रखेंगे अब हम तयारी कर रहे हैं यह मटन थिक्रश्राणी का है कि पाद किरो करा डंच लिए तोड़ा सा गरव हो जाएंगे यह जो मरिनेशन किया है, मटन तिका यह भी इसके अंदर डालेंगे, मरिनेशन किया है, फरिज में रखा हुआ था, इसके उपर पांच मिनट के लिए डखन रखूँगी, चूला थोड़ा सा आइस्ता रखूँगी, मतन को था करें यह ताला, मैंने डखालने, यह पर न्याशन किया है, MRhertz, माजन किति के लिए टोड़ा, पांच मिन इसको पर डखा, जब गरमारी, अब किति के लिएर गौलाया, अब इसके अंदर यह सुक्य वाली पसूरी मेथी है, यह भी डालना है, यह एक चमच है, पसूरी मेथी भी जालते हैं, मेथी के बाद ऐसे एक दो मिनट दूनों तक भी खुश भाएं, हमारा डिश बेको त्यार हो गया, हमें इसको पलेट में डाल रही है, नजरीन हमारा मतन तक त्यार हो गया, बहुत मज़िदार सा, बहुत असा रिसी पीज है, आज हमने यह आप लोग पतीली में सिखाया किस तरह बनता है, इंशाला अगली दफ़ा हम पर आप लोग को जो आपके बनता है, क्वेले को पर फिर वो भी सिखाऊंगी गर के अंदर, इतना नरम है, तो आप लोग भी इसे तरह कर दें, बहुत मज़िदार सा, जैका भी आ रहे है, कलर भी आया है, अगर मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आया हो, तो सरूरी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और लाइक कर दें,